वेलकम टो माई चैनल राज टुटरियल हिंदी में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जी एसम और सीडिया में की बीच में डिफरेंस के बारे में हम इस वीडियो में Step by Step इनके Difference आप करेंगे इनके bondage के बारे में बात करेंगे जैसे अוכरी के बारे में बात करेंगे विह नहperform में सेकोर्टी में क्या saper обычно कीвой डिफरेंस के बारे में बात करेंगे इनका गॉर्स क्या है अटर पर आटर ट्रेन्सपर रिड बात करेंगे उसकेबार हम radiation exposure की भी बात करेंगे कि GSM और CDMA में क्या difference है तो चलिए फिर जानते हैं GSM versus CDMA GSM जिसका full form है Global System for Mobile Communication और CDMA Co-Division Multiple Access होता है यह दुनों क्या होता है कि Mobile Communication के लिए दूपरमुक टेकनोलोजी है यह दुनों टेकनोलोजी Mobile Phone Network में Calls All Data Travel में अलग है दुनों टेकनोलोजी को Compare करने पर GSM की Limitation है जब Call Quality की बात होती है तब हम क्या करते हैं कि GSM में कुछ Limitation होती है लेकिन GSM में more flexibility और आसान implementation है CDMA के तुला में GSM क्या है कि more flexible है और इनके बीच में कुछ major difference है जैसे हम इसके major difference के बार में step by step बात करेंगे आगे तो चलिए फिर जानते हैं तो सबसे पहले हम इसमें कौन से टेकनोलोजी यूज होती है उसके बार में जान लेते हैं कि GSM और Cydia में किस टेकनोलोजी पे काम करता है Cydia में spread spectrum टेकनोलोजी पर आधारी थे जो उपलब bandwidth का optimal यूज करता है या परतिय की उज़र को हर समय संपूर्ण मदगी पूरी तरह frequency spectrum पर transmit करने की अनुमती देता है दुसरी और GSM wage spectrum पर operate होता है जिसको carrier कहते हैं इस carrier को कई time slots में divide किया गया है और परतिय की उज़र को एक अलग time slot सोपा गया है ताकि जब तक call चल रही हो मतलब कि जब तक call चल रही हो तक call समापत ना हो जाए GSM user और call separation के लिए TDM में और FDM में को यूज करता है TDM में क्या होता है दोस्तों time division multiple access और यही पर FDM में frequency division multiple access को यूज करता है TDM में sit channel को अलग-अलग समय के भाग में काट कर multi user तक पहुँचाता है मतलब बहुत सारे user तक पहुँचाता है और FDM में use frequency को अलग करके multi user तक पहुचाता है अब हम इन दोनों की security difference के बार में बात कर लेते हैं कि GSM और CDM में security difference क्या है GSM की तुलना में CDM में अधिक security परदान की जाती है मतलब कि CDM में बहुत ज्यादा security होती है GSM की तुलना में क्योंकि CDM में encryption inbuilt है परतियक यूजर के लिए अलग unique code परदान के जाता है मतलब कि CDM में user koop क्या किया जाता है कि अलग unique code होता है जो परतियक user के लिए अलग-अलग होता है और दूनों users के भी सब ही conversation क्या होता है कि CDM users के लिए एक great level के security ensure करदे है मतलब कि CDM users के भी conversation होता है उसमें एक great label की मतलब बहुत बड़ी security इंस्योयर होता है वहीं पर GSM की signal की तुलना में CDMA में signal को असानी से पता नहीं लगाए जा सकता है मतलब GSM में CDMA की तुलना में क्या होता है तो कि असानी से signal को पता लगा लगा है CDMA में ये काफी मुश्किल होता है जो आपकी सिकोर्टी के बहुत ही अच्छा है जो नेरो बैंडवीद में केंदरी थे इसलिए सिडियम में फोन कॉल जी एसम कोल की तुलना में अधिक सुरचित है मतब किसी दिया में बहुत ही ज्यादा सुरचित है इनक्रिप्शन के संदर में जी एसम टेकनोलोजी को अपगरेट किया जाना है मतब जी एसम की अभी अपगरेट ने ताकि इसे अधिक सुरचित रूप से संचालित किया जा सके अब हम इनके इस्पेक्टर फ्रिक्वेंसी के बारे में बात कर लेते हैं सीडियमे नेटवर्क सीडियमे और उनीसों मेगाहर्स की फ्रिक्वेंसी स्पेक्टर में संचालित होता है वहीं पर जबकि जी एसम नेटवर्क जी एसम अधिक देशों में जी एसम का यूज दुनिया की 80% से अधिक मोबाइल नेटवर्क में होता है मतलब कि दोस्तों CDMA की तुलना में GSM का यूज बहुत ही ज्यादा होता है मतलब कि 80% क्या होता है कि GSM का नेटवर्क है पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में 80% साहधिक मोबाइल नेटवर्क के ओल GSM का है दोस्तों CDMA में लगभव 20S रूप से क्या होता है कि यूनाइटर इस्टेट और कानाड़ा और जपान के कुछ हिस्सों में ही उपयोग होता है मतलब CDMA क्या होता है कि एक 20S कंट्रीज में ही उपयोग होता ह है जबकि GSM का यूज बरॉडली बहुत ही जादा है गुलोबली बहुत ही जाता है 80% से जादा की मोबाइल नेटवर्क के ओल GSM का है दोस्तों इसके लिए क्या होगा कि रूमिंग के लिए बहुत बेटर होगा तो अब हम क्या करते हैं देखिए जीएसम क्या है कि जीएसम 76 परसेंट और सीडियो में 24 परसेंट यूजर द्वारा यूज किया जाता है कि मतलब कि लूबुली क्या है कि जीएसम का नेटवर्क बहुत ही जयादा है क्यूंकि यूज करने में आसान होता है इसका implementation फ्लेक्सिबल है इसलिए क्या होता है कि जीएसम का यूज बहुत ही जएदा होता है अब जीराशम और से ट्रांसपर्रेट कैसा है ये भी देखते है ओ कौन से टेकनोलोजी यूज होती यह बात करेंगे जैसम क्यें की तुलना में त육ती में एक डाटा ट्रासपर रियेट इस तीज superiority में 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 जो डाटा ट्रांसपर रियेट है वह बहुत ही जादा है निलर में यूज़ किया जाता है इविडियो को काफी अच्छा माना जाता है CDMA में डाटा ट्रासफ़र के लिए जो कि CDMA में यूज होता है जबकि GSM में data transfer ठेक्नोलोजी यूज़ किया जाता है då को कि स sectole my के तुलना में काफ़ी ये अ हुद है कि तीज है ये special क्षण काफ लिए इसके अगर fatal अ कुछ सकते हैं कि सटीया मेंeu जो है GSM की तुलना में better choice होगा अब हम इनके बारे में सबसे महत्पूर्ण जो लोग के बीच में काफी ज्यादा बात होती है कि कौन सा network कितना नुक्सान दे है तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे इनके बीच में क्या डिफ्रेंस है रेडियेशन एक्सपोजर की बात करेंगे हम जीएसम और सीडिया में कौन सा ज्यादा रेडियेशन उत्पन करता है या कौन सा ज्यादा खतरनाग है जीएसम या सीडिया में वह बात करेंगे हम तो रेडियेशन एक्सपोजर की बात करते हैं जीएसम क्या होता है कि जीएसम इसलिए इसलिए प्लसेज वाले सेलफोन पर फोकस इलेक्ट्रो मेगनेटिक फिल्ड के लिए एक्सपोजर को कुम करने की बड़ी अशकता है मतलब कि दोस्टो आप सीधी भासा में वापश्णा करता है जादा अधिया उद्पन करता है ज़ा रेडि 쉬शान जो की य नुकसान दूसरी होर सीड ये उस सेल फोन इन पॉ्म इंप लड़न नहीं करते हैं इसका मतलब सीधा है कि दोस्तों दोफ में फोन जादा से एफ है। रेडियासन में क्या बात पर्ट करते हैं क्या कि रेडियासन जादा नहीं होता भी कि ऩारि होता है के कांटिने वे फ फोन्स क्या होता है इन पलसर के उस तर्जन नहीं करते हैं जिसका सीधा सीधा मतलब है कि यह बहुत ज्यादा क्या है कि सेफ है तो स्ट्रीयम में फोन की तुलना में जी एसम फोन और शिदन लगबाग अठाइस गुना अधिक रेडियाशन उस अरजित करते हैं दोस्तों होता है कि बहुत ज्यादा आपके वह इंवर्मेंटन में क्या हो सकते हैं अन बैलेंस होगा तुछ रडियेशन काफी खतरनाक हो सकता है इसके अलावा सीडियमें के तुलना में gsm phone अधिक भाई लो जिकल फर्ट्क्रिया सील है मतव जिब में की तुलना में काफी reaction उत्पन करसकता है जिए सेट फोन तो ये हमारा जो है यह सीडियम में। ये काफ़ी सेफ है इस मामले में radiation के मामले में बस यह globally more flexible क्या होता है कि सस्ता पड़ता है flexibility ज़्यादा है और इसका क्या होता है कि globally ज़्यादा यूज होता है तो बहुत ज़्यादा इसलिए gsm काम यूज करते हैं लेकिन अगर radiation exposure की बात करेंगे यहां पर तो हम कह सकते हैं कि आप पसीडिया में का यूज करने में कोई हिच्चिज नहीं है क्योंकि कम रिडियाशन उत्पन करते हैं दोस्तों अगर आपको यह मेरे वीडियो पसंद आए तो फिलीज इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल राज ट्विटर हिंदी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों सब्सक्राइब करना के बाद आप बिल आइकन जरूर दबाएए जिसे मैं जैसे भी वीडियो डालूँगा वो आपको अपडेट हो जाएगा धन्यवाद